दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मीशो के सेलर पैनल पे अगर आपको बल्क में अपना स्टॉक अपडेट करना होता है तो वो आप कैसे अपडेट करेंगे। पहले ये मीशो के अंदर ऑप्शन अवेलेबल नहीं था कि आप बल्क में अपने स्टॉक को अपडेट कर सकें, लेकिन हाल ही में मीशो ने अपने पैनल में अपडेट किए हैं और उसी में से एक अपडेट ये था कि अगर बल्क में आप अपनी इन्वेंट्री को या अपने प्रोडक्ट जो होते हैं उनकी स्टॉक को आप अपडेट करना चाहते हैं तो वो आप अपडेट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे मीशो का सेलर पैनल लॉगिन किया हुआ है और इसमें आपको इन्वेंट्री अपडेट करने के लिए जो इन्वेंट्री ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप इन्वेंट्री पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो टोटल मेरे इसके अंदर ऑल स्टॉक्स कर देखते हैं तो मेरे प्रोडक्ट है 158 जो कि लाइव है, और यहाँ पे कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जो कि मेरे इसमें लिस्टेड ब्लॉक भी हैं और किसी को मैंने पोस्ट किया हुआ है। तो यहाँ पे ये सारी की सारी जितनी भी आपकी एक्टिव इन्वेंट्री है और इसके साथ जो आपके आउट ऑफ स्टॉक है, जिन इन्वेंट्री को आपने ज़ीरो किया हुआ है, उन सबको अगर आपको एक साथ अपडेट करना है तो उस केस में आपको क्या करना है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे Bulk Stock Update. जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने पर आपके सामने दो ऑप्शन होते हैं, यानी कि स्टेप्स आपको फॉलो करनी होती है। फर्स्ट जो स्टेप है इसमें आपको ऑप्शन मिलता है डाउनलोड का और सेकंड ऑप्शन आपको मिलता है अपलोड का। यानी कि सबसे पहले जब आप इस पर क्लिक क्लिक करते हैं डाउनलोड पे, तो ये क्या करेगा कि आपके एग्जिस्टिंग जो स्टॉक है, यानी कि आपकी जो इन्वेंट्री है, आपने जितने प्रोडक्ट ऐड किए हुए हैं मीशो पे, उन सबको ये डाउनलोड करेगा। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ डाउनलोड, तो यहाँ पे एक एक्सेल की फ़ाइल जो है ये डाउनलोड हो जाती है। और जब इस फाइल को मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ, जैसे मैंने इसे ओपन किया, तो इस फाइल के अंदर जितने भी आपके प्रोडक्ट हैं, यानी मीशो के अंदर आपके जितने भी प्रोडक्ट हैं सब लाइव है, उन सब की डिटेल यानी कि वो प्रोडक्ट की ये पूरी लिस्ट है। और इसी के अंदर आपको ये ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पे इसके जो सीरियल नंबर है, कैटलॉग का क्या नेम है, कैटलॉग की आईडी, प्रोडक्ट का नेम, स्टाइल आईडी, वेरिएशन और यहाँ पे सिस्टम स्टॉक जो कि करंट में आपने स्टॉक के अंदर जो एंट्री फीड की हुई है वो यहाँ पे दी गई है। अब आपको जो चेंजेस करने हैं, ये वाला जो कॉलम है यानी कि your stock count, इसके अंदर आपको अपने स्टॉक को अपडेट करना है। तो अपडेट करने के लिए बाकी के अगर सेल्स में आप चेंजेस करना चाहेंगे तो वो चेंजेस भी इसके अंदर नहीं होंगे, क्योंकि ये सीट प्रोटेक्टेड होती है। तो उन सील जो सेल के अंदर आपको एडिटिंग करना चाहते हैं तो वो एडिटिंग नहीं हो पाएगी, किसी को कंटेंट को आप डिलीट करना चाहते हैं तो वो डिलीट भी नहीं होगी। केवल ये आपका एक जो सेल दिया गया है, इस सेल के अंदर जो भी एडिटिंग आपको करनी होती है वो एडिटिंग आप इसके अंदर कर सकते हैं।
तो ये एक इसमें जो भी आपका स्टॉक है वो आप इसके अंदर अपडेट करेंगे। अगर आपको कोई भी अपडेट इसमें नहीं करना है तो आपको ये जो कॉलम है इसको आपको ब्लैंक छोड़ना है। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अपना जो मीशो के सेलर पैनल पे आता हूँ और यहाँ पे अभी मैं इसे जैसे हटा देता हूँ और यहाँ पे ये देखिए कुछ मेरे नया सा के जो बॉक्स है इनका स्टॉक अभी मैंने यहाँ 50 किया हुआ है। अगर मैं इस स्टॉक को अपडेट करता हूँ, 50 से मैं इसको 60 करता हूँ, तो एक ऑप्शन तो यहाँ पे कि मैनुअल मैं इसको एक यहाँ पे चेंज कर दूँ और एक तरीका बल्क में, ये तो एक चीज़ के लिए है। अगर बल्क में आपको करना है तो ये जो सीट है आपकी, इस सीट में आपका जो ये देखिए ये जो कैटलॉग है उसके आगे यहाँ पे आपको टाइप करना होगा 60। तो क्या होगा, करंट स्टॉक आपका 50 है वो अपडेट हो जाएगा 60 में। अब ठीक इसी तरह से बाकी के जो प्रोडक्ट है जैसे कि हैवी ये जो पूरी प्रेस मशीन है या कुछ, इनके जो स्टॉक अगर आप अपडेट करना चाहते हैं तो इन सब के भी स्टॉक आप यहाँ पे टाइप करेंगे और उसी हिसाब से इनके स्टॉक आप अपडेट कर सकते हैं। जैसे मैं इसका भी कर देता हूँ 60, 60, 60, इन सब के जो प्रोडक्ट है मैंने यहाँ पे कर दिया 60 60। और अब मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि जैसे मीशो में आप देखेंगे यहाँ पे ये भी 50 है और यहाँ पे जो टोटल प्रोडक्ट है ये देखिए इसी के अंदर 48 है, 50 है और ये 50 है। मैंने चेंजेस अभी इन तीन के अंदर और प्लस ये एक, इन चार के अंदर मैंने अपडेट किए हैं और अपडेट करके बाकी के जो चेंजेस हैं मुझे अभी नहीं करने हैं, लेकिन आप इस तरह से जो भी आपके स्टॉक रहता है उसमें आप अपडेट कर सकते हैं। जितने भी आपकी इन्वेंट्री रहती है उसके अंदर आप जो पर्टिकुलर आपका ये सेल है इसके अंदर आपको अपडेट करना है। तो अब मैं इस फाइल को कर देता हूँ सेव। जैसे मैंने इस फाइल को सेव किया, सेव करके अब मैं इसे कर देता हूँ क्लोज और वापस मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ अब Bulk Stock Update. अब यहाँ पे मैं जो ऑप्शन था मेरा सेकंड वाला, ये मैं सेलेक्ट करूँगा अपलोड का। तो जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ अपलोड का, अब वो आपको वो फाइल सेलेक्ट करनी है जो कि आपने डाउनलोड की थी। तो डाउनलोड मैंने की थी वो मेरे डाउनलोड फोल्डर के अंदर है। मैं इसे यहाँ पे ओपन करता हूँ और यहाँ पे इन्वेंट्री अपडेट फाइल और इसे मैं सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के साथ ही मैं करूँगा ओपन और अब मैं इसे कर देता हूँ यहाँ पे, जैसे कि आप देखेंगे मेरा जो स्टॉक है ये सक्सेसफुली अपडेट हो गया है। जितने मेरे स्टॉक इसके अंदर थे वो इसमें किसी भी तरह की कोई भी एरर नहीं है। अगर आप उस कॉलम के अंदर एंट्री गलत फीड करते, टेक्स्ट की जगह कोई न्यूमेरिक फीड करते, तो आपको यहाँ पे एरर्स जो है वो डिस्प्ले कर देते हैं। और अब इस फाइल को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे डाउनलोड फाइल, तो यहाँ पे अब जो आपकी अपडेटेड फाइल है वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाती है। अब मैं आपको ये फाइल दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर जो स्टॉक आपने अपडेट किया है वो सारी की सारी अपडेशन, यानी देखेंगे कि आपने जो इसमें चेंजेस किया वो सारी की सारी चीज़ यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। और अब मैं इसे कर देता हूँ क्लोज और इसे भी कर देता हूँ मैं क्लोज।
अब वापस जब मैं यहाँ पे करता हूँ रिफ्रेश, और रिफ्रेश करने के साथ ही अब जब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये यहाँ पे 60 हो गया है और ये सेकंड नंबर का जो था इसमें आप देखेंगे केवल सबके अंदर 60 60, यानी कि इस तरह से आप अपने मीशो के अंदर बल्क में जो भी आप स्टॉक अपडेट करना चाहते हैं तो वो इसमें अपडेट कर सकते हैं। ये ऑप्शन हाल ही में अपडेट हुआ है मीशो के अंदर, तो इन फ्यूचर के लिए जो भी इससे बेटर होगा वो चीज़ आप इसमें कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने मीशो के अंदर जितने आपके बल्क में अगर कोई इन्वेंट्री है या कोई प्रोडक्ट को आप स्टॉक अपडेट करना चाहते हैं तो वो आप इसमें कर सकते हैं। तो इस तरह से जो भी आपकी इन्वेंट्री रहती है बल्क में आप एक साथ इसके अंदर अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।